Hello everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है हम लोग डिस्कस करने वाले हैं GB Pant university of agriculture and technology का जो एंट्रेंस एग्जाम आपका हुआ था, तो उसके बाद जो उसकी काउंसलिंग है वो आज से स्टार्ट हो, हो चुकी है। यानी कि आज जो है ट्वेल्थ सितंबर है और आज से जो है आप काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और अपनी जो चॉइसेस है उनको फिल कर सकते हो। तो इस वीडियो में जो है हम सभी कोर्सेज के लिए वो प्रोसीजर देखने वाले हैं कि किस तरीके से आपको वो प्रोसेस फॉलो करना है, ताकि जो आप काउंसलिंग के लिए चॉइसेस फिल कर रहे हो उनको आप प्रॉपरली फिल कर पाओ। ठीक है, तो यूजी प्रोग्राम हो, पीजी प्रोग्राम हो या फिर पीएचडी प्रोग्राम हो या फिर डीसीवीपी वाला जो कोर्स है, तो उसके लिए उन सभी कोर्सेज के लिए जो है चॉइस को कैसे फिल करना है तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज एंड तक देखें और आप सभी से ये भी रिक्वेस्ट है कि आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएंगे उसके बारे में जो है मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूंगा टाइम टू टाइम। ठीक है, और एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये भी है कि अगर आपको काउंसलिंग के प्रोसेस में कहीं पर भी कोई इशू आता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पर्सनली भी मैसेज करके अपनी क्वेरी कर सकते हो। ठीक है, तो उसका सॉल्यूशन जो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो मैंने कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ये भी है कि जब आप काउंसलिंग के लिए अपनी चॉइसेस को फिल करोगे तो उससे पहले जो भी उससे रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस हैं उनको एक बार अच्छे से पढ़ लेना। अगर आपको उनमें कोई भी प्रॉब्लम होती है तो वो जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा अपनी नेक्स्ट वाली वीडियो में। तो वो वाली जो वीडियो होगी इंस्ट्रक्शंस की, काउंसलिंग के लिए जो भी इंस्ट्रक्शंस है, जो रूल्स हैं, जो पॉलिसीज हैं, उनको आप एक बार अच्छे से समझ लेना, उसके बाद ही अपनी चॉइसेस को सबमिट करना। ठीक है, तो वो वीडियो जो है वो मैं इस वीडियो के बाद अपलोड कर दूंगा, तो उसको आप एक बार जरूर देख लेना। क्लियर है? और उसका जो लिंक है वो मैं यहाँ पर कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, तो यहां से भी आप उसको देख पाओगे बाद में। तो आपको करना क्या है, आ, अपना जो भी आप ब्राउजर यूज करते हो फोन में, तो उस ब्राउजर में आपको गूगल में सर्च करना है gbpuat.org.in। ठीक है, ये जो है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप एक बार अच्छे से देख लो, gbpuat.org.in। इस वेबसाइट पर आपको जाना है काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के लिए। ठीक है, तो इस वेबसाइट पर जब आप आओगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर दिखने वाला है। और मैं आपको बता दूं कि पहले जो नोटिस निकाला गया था यूनिवर्सिटी की तरफ से, जिसमें आपकी कट ऑफ रैंक वगैरह बताई गई थी, तो वो आप जो कट ऑफ रैंक है वो एक बार आप अच्छे से चेक कर लेना। बाकी उसके बाद वहां पर जो है पीएचडी काउंसलिंग के लिए कट ऑफ रैंक रिलीज नहीं की गई थी पर्टिकुलर स्ट्रीम्स के लिए। ठीक है, तो पर्टिकुलर स्ट्रीम के लिए जो है कट ऑफ रैंक भी रिलीज कर दी गई है। आप यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट वाला जो सेक्शन है, यहाँ पर जो लास्ट वाला अपडेट आ रहा है, schedule and cut off rank for PhD online counselling 2022-23 first round, तो इसको आप एक बार क्लिक करके जो है चेकआउट जरूर कर सकते हो। ठीक है, और बाकी नाइनटीन्थ ऑफ सितंबर जो है वो आपकी लास्ट डेट है, तो उससे पहले पहले जो है आपको अपना काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करना है और चॉइस फिलिंग का प्रोसेस कंप्लीट करना है। क्लियर है? तो बाकी सब लोग यहाँ पर अपनी कट ऑफ रैंक को चेक कर सकते हैं कि कितनी कट ऑफ रैंक तक जो है आप फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हो। और अगर आप नहीं भी करोगे और काउंसलिंग के लिए जैसे ही आप पार्टिसिपेट करोगे तो अगर आप एलिजिबल होगे तभी आप काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। In case if you are not eligible for the counselling process तो आपको वो एक पॉपअप शो कर देगा कि you are not eligible for counselling, ठीक है। तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि आप काउंसलिंग के लिए जो है एलिजिबल नहीं हो। तो अब हमें करना क्या है, इस पेज पे राइट टॉप राइट कॉर्नर में आप देख सकते हो थ्री लाइंस बनकर आ रही हैं ब्लू बैनर के ऊपर, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको फाइव ऑप्शंस दिखेंगे, home, UG, DCVP login, PG login, PhD login और डाउनलोड्स, ठीक है। तो जो भी आपका स्ट्रीम है जिसके लिए आपने जो एंट्रेंस एग्जाम दिया था, जिसके लिए आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हो, उस पर्टिकुलर ऑप्शन पर आप क्लिक कर दोगे। जैसे अगर आप यूजी या डीसीवीपी के कैंडिडेट हो तो आप फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, पीजी के कैंडिडेट हो तो आप पीजी लॉगिन वाले पर क्लिक करोगे और पीएचडी के कैंडिडेट हो तो पीएचडी लॉगिन पर क्लिक करोगे, ठीक है। तो सभी का प्रोसेस सेम है। तो इस वीडियो में मैं आपको यूजी के लिए वो प्रोसेस करके दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो यूजी के लिए अगर आप प्रोसेस समझ जाओगे तो बाकी सभी स्ट्रीम्स के लिए भी सेम है। तो मैं यूजी और डीसीवीपी लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस यहाँ पर दिखने वाला है, जैसे UG DCVP login for online counselling 2022-23, इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अगर आप पीजी के लिए करोगे तो ऊपर पीजी लॉगिन लिखकर आ रहा होगा और अगर आप पीएचडी के लिए करोगे तो पीएचडी लॉगिन लिख के आएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड एंटर करना है। तो ये रजिस्ट्रेशन और रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड ये आपको अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे सेंड किया गया था यूनिवर्सिटी की तरफ से। इन केस आपको वो मैसेज नहीं मिलता है या अगर आप पासवर्ड भूल गए हो या यूजर आईडी भूल गए हो तो यहाँ पर नीचे ऑप्शन आ रहा है फॉरगॉट यूजर आईडी पासवर्ड। तो इस पर आप क्लिक करके जो है, अगर आपके पास दोनों ही चीजें नहीं है, यूजर आईडी भी नहीं है, पासवर्ड भी नहीं है, या फिर उनमें से कोई भी एक चीज नहीं है, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप उसको जनरेट कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड एंटर करना है, तो मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। उसके बाद लॉगिन जो ऑप्शन आ रहा है लॉगिन पर क्लिक करना है, ठीक है। तो लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर डैशबोर्ड ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। जो आपका रजिस्ट्रेशन पोर्टल है उसका डैशबोर्ड ओपन हो गया है। अब यहाँ पर आपको आपकी डिटेल्स, यहाँ पर आपकी जो भी पर्सनल डिटेल्स हैं, ठीक है, वो आपको यहाँ पर पेज पर शो हो जाएंगे, तो आप उनको एक बार चेक कर लेना अच्छे से। उसके बाद आपको यहाँ पर तीन स्टेप्स कंप्लीट करने होंगे काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन जो आपका पूरा होना है उसके लिए, ठीक है। तो स्टेप वन में आपको अपनी चॉइसेस या प्रेफरेंसेस फिल करने हैं, स्टेप टू में उससे रिलेटेड आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे और स्टेप थ्री में जो है आपको अपनी काउंसलिंग की जो फीस है वो पे करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं स्टेप वन पर क्लिक कर देता हूँ। स्टेप वन के नीचे जो आ रहा है फिल, फिल प्रेफरेंसेस या चॉइसेस, इस पर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये इंस्ट्रक्शंस मिल जाएंगे। ये इंस्ट्रक्शंस चाहो तो आप खुद भी पढ़ सकते हो, अदरवाइज मैं इसके बाद इस, इन, इन इंस्ट्रक्शंस पे जो है वो वीडियो अपलोड करने वाला हूँ, तो वो बहुत जरूरी है आपके लिए देखना। तो उसको देखे बिना आप काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन बिल्कुल भी मत करना, ठीक है, अदरवाइज आपको बाद में जो है इश्यूज आ सकते हैं। तो ये इंस्ट्रक्शंस अच्छे से समझ लेना, या तो खुद से समझ लेना, जब या जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तब मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। बाकी फीस के बारे में यहाँ पर इंफॉर्मेशन लिखी है तो वो मैं आपको बता देता हूँ।
हर राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए, चाहे वो फर्स्ट राउंड हो, सेकंड राउंड हो या उसके बाद जितने भी राउंड्स होते हैं, तो हर राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए एक कैंडिडेट को जो है फाइव हंड्रेड रुपीज का काउंसलिंग फीस जो है वो पे करना होगा, ठीक है। तो फाइव हंड्रेड रुपीज की काउंसलिंग फीस आप पे करोगे। और जो एमसीए के कैंडिडेट्स हैं, पर्टिकुलरली एमसीए के, एमसीए के जो कैंडिडेट्स हैं, उनको two thousand rupees पर राउंड ऑफ काउंसलिंग पे करना होगा, ठीक है। तो ये मैंने इन्फॉर्मेशन दे दी आपको फीस के रिगार्डिंग, बाकी जो इंस्ट्रक्शन है वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। अब यहाँ पर जो है नीचे लिखकर आ रहा है I have read instructions carefully, इस बॉक्स पर आपको एक टिक क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर ब्लू कलर में एक टिक बनकर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है, तो प्रोसीड पर मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। प्रोसीड पे जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पर जो है फिल चॉइसेस का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। अब आपको कैसे करना है, अब आप देख सकते हो यहाँ पर दो आपकी जो है चॉइसेस, मतलब दो बॉक्सेस दी हैं। अब इसको बहुत अच्छे से आप समझ लो, क्योंकि ये प्रोसेस आ, कुछ लोगों के लिए बिल्कुल ही नया होगा कि ये क्या चीज है, हमको समझ बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, तो मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो अभी हम यूजी प्रोग्राम्स के लिए फिल कर रहे हैं यहाँ पर। तो list of choices available for you, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये जो फर्स्ट वाला बॉक्स है, यहाँ मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, एक छोटा सा एरो दिख रहा होगा, ये वाला एक छोटा सा डाउनवर्ड एरो आपको दिख रहा होगा, इस एरो पे जो है आपको क्लिक करना है। तो जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर, यहाँ पर जितने भी यूजी के लिए कोर्सेज हैं, मतलब जिनके लिए मैं एलिजिबल हूं, जिसके लिए मैंने एंट्रेंस एग्जाम दिया है, वो सारे ही कोर्सेज आपके यहाँ पर आ जाएंगे, जिसके लिए आपको जो है क्या करना है, काउंसलिंग करवानी है, ठीक है। तो आप जितने कोर्सेज यहाँ पर फिल करना चाहते हो, सभी लोग जो है सारे कोर्सेज भी फिल कर सकते हैं, ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है। और अगर आप लिमिटेड कोर्सेज को सेलेक्ट करना चाहते हो तो आप लिमिटेड कोर्सेज भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो फर्स्ट प्रेफरेंस सपोज मैं ये बीवीएससी एंड एएच जो है नॉर्मल सीट, इसको मैं सेलेक्ट करता हूं, जो वेटनरी साइंस है, ठीक है। तो इसको जैसे ही मैं सेलेक्ट करूंगा, अब मुझे क्या करना है, मैंने एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया यहाँ पर। अब ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हो ये जो दो ब्लू कलर के बॉक्सेस बने हुए हैं, इनके बीच में दो एरो आ रहे हैं लिखकर, एक राइटवर्ड एरो है और एक लेफ्टवर्ड एरो है। अब मैंने एक ऑप्शन लेफ्ट में जो है चूज कर लिया कि मुझे बीवीएससी और एनिमल हस्बेंड्री जो है ये पहले पहले नंबर पे चाहिए, तो मैंने उसको सेलेक्ट करा। अभी जो राइट वाला एरो आ रहा है, इस राइट वाले एरो पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। राइट वाले एरो पर जब आप क्लिक करोगे तो यहां पर आप देख सकते हो ये वाला जो राइट बॉक्स है, ये राइट बॉक्स में जो ये नीचे की तरफ डाउनवर्ड एरो आ रहा है, इस पर जब आप क्लिक करोगे तो यहां पर BVSc and animal husbandry normal seat का जो ऑप्शन आ जाएगा, इस पर मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, ठीक है, तो अभी हमने जो क्या करा, एक ऑप्शन जो है सिलेक्ट करके हमने राइट वाले बॉक्स में चूज कर लिया है अपनी प्रायोरिटी ऑर्डर बनाने के लिए, ठीक है। अब हमें सबको सेकंड ऑप्शन चूज करना है, तो हम फिर से लेफ्ट वाले बॉक्स में आएंगे और लेफ्ट वाले बॉक्स में ये जो नीचे की तरफ डाउनवर्ड एरो दिख रहा था छोटा सा, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक यहाँ पर करोगे, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर फिर से सारे ऑप्शंस आ जाएंगे और वो वाला जो ऑप्शन अभी हमने सिलेक्ट करा था वो यहाँ से अब रिमूव हो चुका है, यानी कि बीवीएससी एंड एनिमल हस्बेंड्री जो नॉर्मल सीट वाला था, ठीक है। अब सपोज मुझे उसी का पेमेंट सीट वाला करना है, तो यहाँ पर आप लास्ट में ऑप्शन देख सकते हो लिख कर आ रहा है BVSc and animal husbandry पेमेंट सीट वाला, ठीक है। तो अब मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूं। अब इसको जब आप सेलेक्ट करोगे फिर आपको क्या करना है, ये जो राइट वाला एरो बीच में बनकर आ रहा है, इन दोनों बॉक्सेस के बीच में जो राइट साइड को एरो है, उस राइट साइड के एरो पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे आप क्लिक करोगे, यहाँ राइट वाले बॉक्स में जो छोटा सा एरो नीचे की तरफ बन के आ रहा था, इस पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके पास दो चॉइसेस आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। समझ आ गई बात, ठीक है। तो मेरा फर्स्ट नंबर पे क्या हो गया, BVSc and animal husbandry normal seat हो गया। फिर उसके बाद सेकंड नंबर पे जो है BVSc and animal husbandry payment seat हो गया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, एक और चॉइस जो है यहां से सेलेक्ट कर लेता हूं लेफ्ट वाले बॉक्स में से। अब सपोज मुझे एग्रीकल्चर की नॉर्मल सीट करनी है तो मैं फर्स्ट वाला ऑप्शन यहां से चूज कर लेता हूं। उसके बाद मैं क्या करूंगा, ये जो बीच में राइट साइड को एरो बन के आ रहा है इस पर मैं क्लिक कर देता हूं। क्लिक करने के बाद अब आप सेकंड वाले बॉक्स में जब आप आओगे सेलेक्टेड चॉइसेस वाले में, तो उसके बाद यहां पर आप देख सकते हो थर्ड नंबर पे जो है मेरा BSc honours agriculture normal seat आ गया, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, लेफ्ट वाले बॉक्स से चॉइसेस को सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर जो राइट एरो दिख रहा है वो राइट एरो पर जब आप क्लिक करोगे तो वो आपकी सेलेक्टेड चॉइसेस वाले ऑप्शन में यहाँ पर नंबर पर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी प्रायोरिटी रहेगी जो आपको यहाँ पर दिख रही है, यानी कि फर्स्ट नंबर पे मेरा BVSc and animal husbandry normal seat है, सेकंड नंबर पे मेरा BVSc and animal husbandry payment seat है और थर्ड नंबर पे मेरा BSc honours agriculture normal seat है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारे ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाएंगे। बाकी जितने भी ऑप्शंस यहाँ पर रह गए हैं तो आप सारे के सारे जो है यहाँ से एक एक करके सेलेक्ट कर सकते हो और उनको राइट साइड में मूव कर सकते हो। अब यहाँ पर कुछ और ऑप्शंस बता देता हूं, सपोज आपसे कुछ गड़बड़ी हो जाए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सपोज आपने सोचा कि मुझे क्या करना है, मुझे बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर जो नॉर्मल सीट है मुझे फर्स्ट नंबर पे लेके आना है, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर पे लेके आना है, आप क्या करोगे, अभी ये थर्ड नंबर पे है और फर्स्ट नंबर पे हमारा BVSc and AH normal seat है, तो ये जो थर्ड नंबर वाला है इसको आपने सेलेक्ट करना है। तो इसको जब आप सेलेक्ट करोगे, अब ये राइट साइड में जो दो एरोज बन के आ रहे हैं ग्रीन कलर में, एक अपवर्ड एरो है और एक डाउनवर्ड एरो है। तो मुझे क्या करना है, ये बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर को ऊपर लेके जाना है, तो मैं क्या करूंगा, ऊपर वाले एरो पर क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं एक बार ऊपर वाले एरो पर क्लिक करूंगा, आप ये देख सकते हो जो BSc honours agriculture normal seat है मेरा सेकंड नंबर पे आ गया। अब मुझे एक बार और ऊपर लेके जाना है, ठीक है, मतलब टॉप पर लेकर आना है, तो मैं वो उसको सेलेक्ट रहने दूंगा और फिर से एक बार जो है अपवर्ड एरो पर क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद आप ये देख सकते हो जो BSc honours agriculture normal seat है अब मेरा फर्स्ट नंबर पे आ गया है। समझ आ गया बात। बाकी की जो नीचे की उसकी चॉइसेस होंगी वो वैसे की वैसी जो है उसके नीचे आ जाएंगे। समझ आ गई बात। तो इन ये जो राइट साइड में मतलब बिल्कुल राइट मोस्ट कॉर्नर कॉर्नर में जो है जो अपवर्ड ग्रीन एरो और जो डाउनवर्ड ग्रीन एरो दिख रहा है उसका यूज जो है I hope आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अब यहां पर ये जो बीच में नीचे की तरफ जो ये लेफ्ट साइड का एरो बना हुआ है, ठीक है, लेफ्ट साइड का एरो का क्या काम है, सपोज ये जो हमने चॉइसेस यहां पर तीन सेलेक्ट करी थी, मुझे सपोज इनमें से एक चॉइस हटा देनी है, ठीक है। सपोज मैं क्या कहता हूं कि मुझे बीवीएससी एंड एनिमल हस्बेंड्री जो पेमेंट सीट वाला है वो मुझे चूज करना ही नहीं है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, उसको सेलेक्ट करूंगा। सेलेक्ट करने के बाद ये बीच में जो है लेफ्ट साइड का जो एरो बन के आ रहा है नीचे वाला, ठीक है, इस पर मैं क्लिक करूंगा। तो जैसे ही मैं क्लिक करूंगा यहां पर, और उसके बाद राइट बॉक्स में जो चॉइसेस देखूँगा, अब आप देख सकते हो जो मेरी पेमेंट सीट वाली पेमेंट सीट वाला जो बीवीएससी की सीट थी, मतलब जो कोर्स था वो यहाँ से रिमूव हो चुका है, वो फिर से लेफ्ट वाले में अब चला गया। समझ आ गई बात? तो इस तरीके से ये सारे जो एरोज यहाँ पर आपको दिख रहे हैं इनका कुछ इस तरीके से काम होगा, ठीक है। तो अब क्या करना है, तो आप क्या करोगे, सारी चॉइसेस एक एक करके सिलेक्ट कर लोगे यहाँ से। मैं एक बार आपको सारी चॉइसेस जो है सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ, ठीक है। मतलब आ, मैं ऐसे रैंडमली कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं आ, ये सारी चॉइसेस जो है वो सेलेक्ट कर लेता हूँ। और सपोज मैंने कहा कि मुझे आ, ये जो तीन कोर्सेज हैं, BFSc payment seat, BSc honours community payment seats और बीटेक बायोटेक, ये मुझे नहीं चाहिए, तो मैंने इनको जो है लेफ्ट वाले में छोड़ दिया। अब राइट वाले में देख लेता हूं मैंने क्या क्या सेलेक्ट करा है, ये सारी चीजें सेलेक्ट करी हैं। तो ये जो आपको ऑर्डर यहां पर दिख रहा है कि फर्स्ट नंबर पे आपकी एग्रीकल्चर की नॉर्मल सीट है, सेकंड नंबर पे बीवीएससी की नॉर्मल सीट है, थर्ड नंबर पे बीएफएससी की नॉर्मल सीट है, चौथे नंबर पे बीएससी ऑनर्स कम्युनिटी साइंस की नॉर्मल सीट है, और पांचवें नंबर पे जो एग्रीकल्चर की पेमेंट सीट है, और उसके बाद बीटेक फूड टेक है, उसके बाद बीवीएससी की पेमेंट सीट है। तो ये जो मेरा प्रॉपर ऑर्डर दिख रहा है यही मेरा फाइनल ऑर्डर होगा चॉइसेस का, जिसको मैं अब सबमिट करूंगा। समझ आ गई बात? तो इस ऑर्डर को एक बार आप अच्छे से केयरफुली चेक कर लेना। चेक करने के बाद जो है यहां पर सेव your choices का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। यहां पर लिखा है कि once you saved your choices you will be unable to update it. तो एक बार आप चॉइस को सेव कर दोगे तो आप उसको जो है अपडेट नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो इसको इसीलिए बहुत ज्यादा केयरफुली आपको करना होगा। समझ आ गई बात? I hope अब आपका कोई भी इसमें डाउट नहीं रहा होगा। मैंने आपको लेफ्ट बॉक्स के बारे में, लेफ्ट बॉक्स में आपके पास अवेलेबल चॉइसेस हैं, राइट वाले बॉक्स में वो चॉइसेस हैं जो आप सिलेक्ट कर रहे हो अपने प्रेफरेंसेस के लिए, ठीक है। और ये जो बीच वाले दो एरो हैं ये लेफ्ट से राइट में, मतलब लेफ्ट वाले बॉक्स से राइट वाले बॉक्स में चॉइस को डालने के लिए या फिर राइट वाले बॉक्स से लेफ्ट वाले बॉक्स में चॉइसेस को डालने के लिए ये दोनों एरोस का यूज करना है, ठीक है, राइट वाला और लेफ्ट वाला। और जो राइट मोस्ट कॉर्नर में जो दो ग्रीन एरोस दिख रहे हैं अपवर्ड एंड डाउनवर्ड, ये आपकी प्रायोरिटी को सेट करने के लिए कि सपोज आपका कोई ऑप्शन जो है वो नीचे है, अगर आपको उसको ऊपर करना है तो उसको सेलेक्ट करके आप ग्रीन वाले एरो पर उतनी ही बार क्लिक करोगे जितना ऊपर आपको लेकर जाना है, या फिर अगर आपको ऊपर से नीचे लेकर आना है तो, तो आप ये जो डाउनवर्ड वाला ग्रीन ऑप्शन है इसको आप यूज करोगे, ठीक है। ये करने के बाद एक बार आप अच्छे से सिलेक्टेड चॉइसेस वाला जो बॉक्स है इसमें जो नीचे वाला एरो था इस पर आप क्लिक करके देख लेना कि जो आपकी चॉइसेस हैं वो कुछ इस तरीके से रहने वाली हैं, ठीक है। इन चॉइसेस को आप चेक कर लोगे। आप चेक करने के बाद जो है सेव your choices जो नीचे लिख कर आ रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। ये जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जो आप नेक्स्ट पेज पर पहुंच जाओगे, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपके जो भी रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं उनको आपको सबमिट करना होगा। अब डॉक्यूमेंट्स क्या होंगे वो मतलब आप समझ सकते हो कि आपको जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे या तो वो ट्वेल्थ वगैरह की मार्कशीट आपसे अपलोड करवाएंगे, ठीक है। तो सपोज अगर आपको मार्कशीट अभी तक स्कूल वगैरह से नहीं मिले, जिनका इसी साल क्लास ट्वेल्थ हुआ था, तो वो कैंडिडेट्स अपना जो रिजल्ट है सीबीएसई के वेबसाइट से उसका आ, मतलब क्या बोलते हैं उसकी एक पीडीएफ बना के वो अपलोड कर सकते हैं। वहां पे आपको सारे इंस्ट्रक्शंस मिल जाएंगे कि आपको पीडीएफ में अपलोड करना है, किस में अपलोड करना है, तो उस पर्टिकुलर तरीके से जो है आप उसको अपलोड कर देना। वहां पर कोई भी इशू आएगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, ठीक है। और फाइनल ऑप्शन जो होगा वो आपका क्या रहेगा, फीस पे करने का, तो फाइव हंड्रेड रुपीज सबके लिए फीस है और टू थाउजेंड रुपीज जो है एमसीए वाले कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट्स में आपका क्या क्या मांग सकते हैं मेरे को अभी एग्जैक्टली नहीं पता है क्योंकि मैंने वो पेज ओपन नहीं करा, क्योंकि ये किसी कैंडिडेट की आईडी है, so I can not save the choices, ठीक है। तो वो जब चॉइसेस फिल करेंगे तो वो अपने अकॉर्डिंग करेंगे। तो मैंने यहां तक आपको जो है सारा प्रोसेस क्लियर कर दिया, क्योंकि ये सबसे कॉम्प्लेक्स चीज थी यहाँ पर, मतलब इतनी कॉम्प्लेक्स नहीं है पर एक बार अगर आप समझ जाते हो तो आपके लिए ईजी है, ठीक है। तो ये आ, सबसे मतलब कॉम्प्लेक्स चीज थी इस, इस प्रोसेस की। और उसके बाद सिर्फ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है, तो आपसे या तो फोटो मांगेगा वहां पर, या क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट मांग सकते हैं, सिग्नेचर वगैरह शायद अपलोड करने को बोल सकते हैं, वैसे वो ऑलरेडी कर चुके हो आप तो शायद नहीं मांगेंगे। तो क्लास ट्वेल्थ की या फिर और जो आपका वेटेज या फिर कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो आपको शायद अपलोड करना होगा, ठीक है। और शायद आपका डोमिसाइल भी अपलोड करने को मांगा जा सकता है। तो जो जो डॉक्यूमेंट्स होंगे उनकी जो भी फॉर्मेट दे रखा होगा पीडीएफ ही देंगे, तो वो पीडीएफ फॉर्मेट में उसको कन्वर्ट कर लेना, उसकी फोटो क्लिक करके, और उसका जो साइज दे रखा होगा कि वन एमबी से कम होनी चाहिए तो साइज उसका रिड्यूस कर लेना, क्लियर है। तो इस तरीके से वो करके अपने सारे डॉक्यूमेंट जो है अच्छे से केयरफुली अपलोड कर देना, और उसके बाद उसके आगे आपको फीस पे करनी है, फीस पे करने के बाद आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, क्लियर है। तो I hope आपको सारे इंस्ट्रक्शंस अच्छे से समझ आ गए होंगे। अब भी अगर कोई प्रॉब्लम रह जाती है so again I am telling you कि आप जो है मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, क्लियर है। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो जरूर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, ताकि इससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स होंगे उसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता रहूंगा। Okay, so thank you and have a nice day.